अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैं बनाने वाली हूँ Chicken Biryani, जो कि बहुत ही झटपट से बन के तैयार हो जाती है। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बनाती हूँ और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। आप लोग इसे ज़रूर से ट्राई करिए। तो चलिए मैं बताती हूँ कि कैसे बनती है Chicken Biryani.
मैंने लिया है 500gm Chicken, मैंने इसे अच्छे से वॉश करके ड्राई कर लिया था। और अब इसमें हमें डालना है एक पिंच Orange Food Colour, और इसके बाद इसमें हम डालेंगे एक नींबू का जूस और आधा चम्मच इसमें हमें ऐड कर देना है नमक। और इन सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। जो ये सारे कलर और ये जो नींबू का हमने जूस डाला है वो अच्छी तरह से सारे पीसेस पे ना स्प्रेड हो जाए। उसके बाद हम लेंगे दो कप तकरीबन तेल। तेल थोड़ा मैंने ज़्यादा लिया है क्योंकि बिरयानी में थोड़ा ज़्यादा लगता है, तो मैंने दो कप तेल लिया और मैंने उसमें लौंग, इलायची और तेज़पत्ता डाल दिया है। तो जब तेल गर्म हो गया तो मैंने इसमें ये खड़े Garam Masala डाल दिए और ये इसमें थोड़ा अच्छे से जब खुशबू निकलने लगेगी ना तो हम इसमें ना ये सारे चिकन ऐड कर देंगे। और चिकन को ना हमें अच्छी तरीके से ना फ्राई कर लेना है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कर लेना है। और ऐसे फ्राई करने से ना चिकन बहुत अच्छा सॉफ्ट हो जाता है, अंदर तक बहुत ही जूसी बनता है। तो जब हम ये सारे चिकन अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे, जब ये ऐसा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा ना तो उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे ना, ये मैंने चार प्याज पीस के रखी थी, ये चार प्याज हमें पीसना है बिरयानी में। और पिसी हुई प्याज ही मैं डालती हूँ उसमें, फ्लेवर फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और ये प्याज डालने के बाद भी इसे हमें अच्छी तरीके से ना भून लेना है। प्याज को, जो प्याज का थोड़ा कच्चापन है ना वो ताकि दूर हो जाए। इसमें हम अच्छी तरीके से भून लेंगे और उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे नमक। नमक डालने के बाद अगर हम हाई फ्लेम में प्याज को ना भूनेंगे तो वो जल्दी थोड़ा फ्राई हो जाती है। और ये प्याज देखिए भून भी चुकी है। तो अब इसमें हमें ऐड करना है अदरक लहसुन का पेस्ट। ये मैंने दो चम्मच अदरक और दो चम्मच लहसुन का पेस्ट लिया था। और ये मैंने हरी मिर्च ना इस तरीके से क्रश करके डाला है, बारीक नहीं करना है हमें, ऐसे ही थोड़ा मोटी दरदरी पीस के डालेंगे ना तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और एक कप हमने डाला है दही, और ज़्यादा लाल मिर्च इसमें यूज़ नहीं करना है हमें। और दो चम्मच इसमें हम डालेंगे ना Garam Masala पाउडर, जो आपके घर का Garam Masala पाउडर है ना आप वही डालिएगा। मैंने इसमें बाहर का कोई भी बिरयानी मसाला ऐड नहीं किया है। और अगर चैनल पे नए हैं और वीडियोस अच्छी लग रही है तो एक लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करके जाइएगा।
और ये अच्छे से मसाला देखिए हम भून लेंगे और इसको ना रख देंगे हम टेन मिनट्स के के लिए पकने के लिए। और इसमें ना हमें दो टमाटर भी ऐड करना है। मैंने एक ही डाला था, अगर आपको मसाला ज़्यादा चाहिए तो आप इसमें दो टमाटर ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद इसमें पाउडर मसाले, थोड़ा ज़्यादा कुछ नहीं डालना है हमें इसमें, सिर्फ हमें लाल मिर्च पाउडर और एक मैंने केवड़ा भी डाला था, एक ढक्कन Kewda Water, और सिर्फ Garam Masala पाउडर और लाल मिर्च पाउडर ही इसमें जाएगा और हम इसमें कोई भी हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर नहीं डालेंगे। ये मैंने चावल का पानी बॉईल करने के लिए रख दिया है। तो इसमें मैंने जायत्री और ज़ीरा, काली मिर्च, लौंग, छोटी इलायची, तेज़पत्ता, दालचीनी की लकड़ी और तीन हरी मिर्च लिए थे। और ये सारा मसाला ना हमें डाल देना है पानी में, जो चावल हम बॉईल करने वाले हैं ना इस पानी में। ये सारे मसाले डाल के जब हम चावल बॉईल करते हैं ना तो खुशबू बहुत अच्छी आती है। और इसी चावल में ना हमें एक नींबू का रस भी ऐड कर देना है। और ये नमक थोड़ा आप ज़्यादा डालिएगा इसमें, क्योंकि नमक से थोड़ा सा, क्योंकि हम ये पानी ड्रेन करते हैं तो नमक हमें इसलिए थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ता है कि चावल में फिर बराबर टेस्ट आए नमक का। और ये चावल बॉयल होने लगा है तो अब हम ये पानी को ना छान लेंगे। एक छन्नी में ना आप पूरा चावल ना आप उसमें अच्छी तरीके से छान लीजिए ताकि पानी बिल्कुल भी ना रहे। और इसमें ना आप एक बॉयल जब होने लगेगा ना तो इसमें एक Kewda Water भी आप डाल दीजिए, मैंने भी ऐड किया था इसमें। और ये अच्छी तरीके से चिकन हमारा देखिए बिल्कुल पक चुका है। ये देखिए मसाला भुन चुका है, तेल बिल्कुल सेपरेट हो चुका है और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। जब हम केवड़ा इसमें ऐड करते हैं ना तो इसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो और ये जो तरी थी, ये जो तेल जो तरी आती है ये हम निकाल लेंगे बिरयानी में, ये हम बाद में ऐड करते हैं। तो ये जितना भी तेल था ना इसके ऊपर बिरयानी में, चिकन में हमारे, तो वो हमने अलग कर लिया है। और फिर मैंने लिया था दूध, और दूध में मैंने एक पिंच फूड ऑरेंज कलर डाला था और इसमें एक ढक्कन Kewda Water. और ये Kewda Water डालने से ना बहुत अच्छी खुशबू आती है बिरयानी में। और इसका अच्छा सा मैंने ना एक घोल बना लिया। तो जब हम Kewda Water यूज़ करते हैं ना इस घोल में, तो जब हम चिक उसमें डालते हैं बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और ये चावल देखिए अच्छी तरीके से बॉयल हो चुका है, ये नाइन्टी परसेंट तक पक चुका है। थोड़ा और पकाना हमें, तो पूरी तरीके से नहीं पकाया था मैंने, तो अभी हम इसे ना जब दम देंगे ना तब ये अच्छी तरीके से पूरा पक जाएगा। तो अब हम बिरयानी की लगा लेंगे परत। और ये बहुत ही सिंपल सी बिरयानी है, बहुत ही जल्दी इसे बन के तैयार हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और खुशबूदार बन के तैयार होती है। आप लोग इसे एक बार ट्राई करके देखिएगा।
और ये अच्छी तरीके से मैंने पहले वो डाल दिया चावल, उसके बाद फूड कलर और फिर इसमें मैंने ऐड कर दिया जो हमारा चिकन मसाला था वो। और इसके ऊपर से फिर वापस से हम चावल से ढक देंगे, जैसे हम परत लगाते हैं एक नॉर्मल तरीके से। आप लोग इसी तरीके से लगा लीजिए परत जिस तरीके से हम लगाते हैं। और ये इतनी खुशबूदार और इतनी टेस्टी बनके तैयार होती है ना, आप लोग इसको ट्राई करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और वीडियोस अच्छी लग रही है तो एक लाइक भी कर दीजिए और वीडियो शेयर भी कर दिए। अगर आप लोगों को मुरादाबादी बिरयानी की रेसिपी चाहिए तो मेरे चैनल पे अपलोड है, वो जाके आप देख सकते हैं। और ये जो मैंने तरी निकाल के रखी थी, ये बिल्कुल हमें लास्ट में चावल के ऊपर से हमें ये डाल देना है। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और एक एक चावल में ना खुशबू और टेस्ट आ जाता है। तो ये चीज़ आपको ज़रूर से करना है, आप स्किप नहीं करिएगा। और उसके बाद मैंने जो ब्रिस्ता बनाया था, थोड़ा बचा लिया था मैंने, वो मैंने ऊपर से डाल दिया है। और फिर मैंने कुछ थोड़ी हरी धनिए से ऊपर गार्निश कर दिया। और इसके बाद इसे हमें ना देना है दम। और ये दम हो चुकी है बिरयानी और देखिए कितनी अच्छी, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, बिल्कुल बन के रेडी है। और ये चावल, एक एक चावल बिल्कुल अलग है और कितना खिला खिला सा है, कितनी खुशबूदार बिरयानी बन के तैयार हुई है। आप लोग इसे ट्राई करिए। ये देखिए मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। टेस्टी बन के तैयार हुई है और ये है गर्मा गर्म खुशबूदार बन के तैयार है बिरयानी। आप लोग इसे ट्राई करिए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आप लोगों को कैसी लगी बिरयानी। और ऐसी बहुत सारी रेसिपी मैं जल्दी लेकर आऊँगी आप लोगों के साथ। आप लोग अपना ख्याल रखिए, इसको लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। And thanks for watching.